जब हम राजयोग मेडिटेशन सीखने आते हैं, तो पहले दिन, पहली थोट, हर एक आत्मा है, लंबी यात्रा पर है, संसकार अलग-अलग है, कार्मिक अकाउंट अलग-अलग है। राइट बात है यह, राइट बात है यह, तो फिर एक्स्पेक्टेशन रखना, वे गएंस्ट नेचर बाइव अलग-अलग है, हर एक का कलर भी अलग है, शेप भी अलग है, फ्रेग्रिंस भी अलग है, और वो ही गाडन की ब्यूटी है, आप सोचो कभी हम सारे एक जैसे हो ज जाएं, हम सारे एक जैसे हो जाएं, कैसी हो जाएगे जीवत, वो भी अच्छा नहीं लगता, ये भी अच्छा नहीं लगता, क्या अच्छा लगता है, देखो, कितना बोरिंग हो जाएगा ना, सारे एक जैसे हो, ब्यूटीफुल कितना है कि हर एक अलग-अलग-अलग-अ लेकिन हम केते हैं संसकार अलग-अलग हों गलत नहीं होने चेया हैं वो गलत हमें लग रहे हैं इस समय सामने वाले के लिए वो ही सही है कुछ लोग अपने संसकार चेंज करना चाहते हैं कुछ तो चेंज भी नहीं करना चाहते क्योंकि उनको लगता ही नहीं है कि उनका संसका तो हम सिर्फ क्या दे सकते हैं उनको हम सिर्फ उनको क्या दे सकते हैं हम हर्ट ना हो बस हमें और कुछ भी नहीं करना है अगर हम हर्ट नहीं हुए तो हमारी पॉजिटिविटी तो कॉंस्टन्ट है ना कोई पेरेंट अपने बच्चे के लिए नेगिटिव नहीं भेजता है प्यार जा रहा है लेकिन जैसे ही मैं हट हुई तो मेरा प्यार ब्लग हो गया एक टाइम पर एक ही एनरजी जा सकती है चाहे वो दो मिनिट के लिए हट हुए चाहे दो घंटे के लिए हट हुए उतनी देर नेगिटिव एनरजी वाइबरेट हो रही है आपके बच्चे को अपसेट होंगे तो कैसी एनरजी जाएगे, चिंता करेंगे तो कैसी एनरजी जाएगे चिंता होती है परिवार के, परिवार के चिंता होती है, चिंता करना तो कल्योग का नॉर्मल ही सारा उपर नीचे हुआ है, चिंता, चिंता means negative thought, care means फरक दिख रहा है ना हमें तोनों चीज़ों के अंदर तो हमारी हर थौट जो वाइबरेट कर रही है वो प्योर, क्लीन, पावर्फुल होने चाहिए बच्चा घर नहीं आया क्यों सारी गलत बाते सोच लेते हैं उतनी थोड़ी सी देर में ये ना हो गया हो, वो ना हो गया हो मुझे एक दिन एक पेरेंट कहते हैं मैंने सोच यह भाग ना गया हो किसी गलत संग में ना चला हो गया हो कितने आशिरवाद दे देते हैं नेगिटिव अगर सुबह आपका बच्चा घर से जाने से पहले आपको कहे कि मम्मी अगर शाम को मेरा अक्सिदेंट हो जाए ना तो आप उसको इमेजेटली क्या कहेंगे आप उसको इमेजेटली क्या कहते हैं ऐसी बाते मत बोलो शाम को अपने आपको कहते हैं ऐसी बाते मत सोचो उसको कहते है शुब शुब बोलो ऐसा बोलना नहीं चाहिए कभी अपने मन को कहते है शुब शुब सोचो ऐसा सोचना नहीं चाहिए कभी तो चिंता अशुब सोचना है चिंता अशुब सोचना है अगर वो बच्चा कहीं प्रॉबलम में अठका भी होगा न लेकिन आपकी यहां से powerful, pure, vibration, आशिरवाद जाएगी, उसका विघन खतम हो जाएगा, हम कहते हैं न, दुआओं से विघन क्या होता है, खतम हो जाता है, लेकिन वो अराम से भी आ रहा होगा न, और यहां से accident, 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 तो कहीं एक scratch तो लगी जाएगा उसका आते हैं, vibrations इ ज्यान से बोलते हैं और व्यवाहार करते हैं, उससे कई कुणा ज्यान से सोच ना है, सोच पर ध्यान रख लिया, तो बोल और व्यावाहार पर ध्यान रखने की जरूरत नहीं, जिसकी सोच अच्छी होगी, उसके बोल तो automatically, अच्छ है यह होंगे, लेकिन convert करते गए न, कि सोचा कुछ और और बोला कुछ, और अब वो गांट को फिर से देख लें, अब इसको खोलना है, first step क्या, गांट बने होई है, first step क्या, क्या करना है, first step, expectation नहीं कि उनका संसकार मेरे सैसा हो, मुझे कौन से संसकार से सोचना, बोलना और व्यवाहार करना है, अपने संसकार से कितनी बार कितनी बार मैंने एक बार help की उन्होंने फिर भी ने की मैंने दूसरी बार की मैंने तीसरी बार की मैंने दस बार की कितनी बार मैं ही करूं कितनी बार मैं ही करूं क्यों बार बार मैं ही करूं क्योंके वो मेरा संस्कार है Is this normal? ठीक की डेफिनेशन कैसे चेक करेंगे? ठीक की डेफिनेशन कैसे चेक करेंगे? ठीक की डेफिनेशन जो मुझे और दूसरों को सुख दे उस सही है जो मुझे और दूसरे को सुख दे उस सही है तो एक दूसरे से expectation के उनके पास सेम गाना होगा CD पे नो उनका गाना अपनी CD पे copy करना नो उनके संसकार को copy करना नो अपना संसकार action में लाते रहना कितनी बार कितनी बार हर बार क्योंकि जितनी बार हम लाएंगे हमारा संसकार क्या होता जाएगा और पक्का होता जाएगा and जब हम दोनों के बीच ये हो रही थी negative energy अगर हम ये बात किसी और को ना बताते तो at least हम thousand लोगों की और negative energy इसमें add ना करते करते हैं